नमस्ते, मैं अमरेश और इस वीडियो में हम बात करेंगे जो हर्षद मेहता स्कैम हुआ था 1992 में, जिस साल मैं पैदा हुआ था, तो उस स्कैम से आप क्या सीख सकते हैं और वहां से आप अपने बिजनेस के बारे में, अपने बिजनेस ग्रोथ के लिए, स्टार्टअप के लिए क्या क्या सीख सकते हैं, हर्षद मेहता से आप क्या क्या सीख सकते हैं, तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पूरे डिटेल्स में। तो अंत तक इस वीडियो को देखिएगा ताकि आपको इंस्पायर मैं कर सकूं, आपको मैं कुछ ऐसे पॉइंटर्स मैं आपको बता सकूं जिसके बारे में अगर आप जानेंगे तो आप अपने बिजनेस को सही तरीके से आगे बढ़ा सकेंगे, ग्रो कर सकेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो यहाँ पे ऐसे आप देख पा रहे हैं कि मैंने 15 पॉइंट्स लिखा है। तो अगर आप ये जो सेटअप जो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ इसको कहते हैं लाइट बोर्ड, जो हमारे स्टार्टअप प्रोवाइड करता है ताकि आप ऑनलाइन अगर पढ़ाना चाहते हो, कोई भी स्कूल कॉलेज अगर ऑनलाइन पढ़ाना चाहते हैं तो उनको हम मदद कर पाएँ और पूरा गाइडेंस हम प्रोवाइड करते हैं। तो लाइट बोर्ड के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर आप हमारी टीम के साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को, ज़्यादा समय वेस्ट ना करके। तो सबसे पहला पॉइंट हो जाता है कि an outsider is always hated. जब भी आप स्कूल में जाते हो या पहली बार कॉलेज में ज्वाइन कर रहे हो, फर्स्ट ईयर नया नया जॉब ज्वाइन कर रहे हो, एवरीवन is senior जो है आपका चुटकी लेते हैं आपसे, आपका मजाक करते, आप मतलब आपसे मस्ती करते हैं, रैगिंग करते हैं। This is also relevant everywhere. आप कभी भी कोई भी इंडस्ट्री शुरू कर रहे हो या इंडस्ट्री में घुस रहे हो, आप नया किराने का दुकान खोल रहे हो या आप नया गूगल शुरू कर रहे हो, वहाँ पे भी जब आप किसी इंडस्ट्री में घुसेंगे तो everyone is going to hate you because people do not like competition. क्योंकि आप जब किसी इंडस्ट्री में घुस रहे हैं, you are becoming a competitor to everyone. तो कॉम्पिटिटर का जो लेवल है, number of competitor is increasing, which people do not want. So an outsider is always hated when you are starting out. ये चीज आपको ध्यान में रखना है। सेकंड पॉइंट हो जाता है कीप अ लो प्रोफाइल, क्योंकि अगर आप हर्षद मेहता का अगर आप देखते हैं, so he became very gregarious, बहुत शो ऑफ करते थे, उनका बहुत बड़ा अपार्टमेंट था वर्ली में, ये सी फेसिंग आपका बिल्डिंग अपार्टमेंट में रहते थे, लेक्सस था, बहुत कुछ था जो he was showing off, which you do not want. हमेशा आपको अगर झगड़ा भी करना है, बवाल करना है, you want to eliminate your competition, low profile में रह के करो, ठीक है। Always keep a low profile, ज़्यादा आपको बड़ा चढ़ा, क्योंकि आपको अनवांटेड अटेंशन नहीं चाहिए। This is a very important thing, so always keep a low profile. कभी भी आप अगर करोड़पति अरबपति भी बन जाते हैं, टाटा या अंबानी इनको देखो या अडानी को देखो, मुंह फाड़ के ट्विटर में बात नहीं करते हैं। पर अगर आप इलॉन मस्क को देखते हैं तो वो मुंह फाड़ के बात करते हैं आपका ट्विटर पे, और इसलिए आप देखोगे एक ट्वीट की वजह से पूरा $10 बिलियन जो है आपका टेस्ला का स्टॉक गिर जाता है, फलाना, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। So as an investor, long term investor, मैं कभी वैसे कंपनी में इन्वेस्ट नहीं करूंगा, because एक ट्वीट से अगर $10 बिलियन अगर इरोड हो जाता है या मार्केट से खत्म हो जाता है, then it's a very worrisome thing which you don't want.
नेक्स्ट हो जाता है कि you have to follow your tracks. आप कुछ भी कर रहे हो, legal illegal doesn't really matter, but you always have to follow your tracks, because follow your tracks का मतलब आप कहाँ से आ रहे हैं, आपका पैसा कहाँ से आ रहा है, आपका कैपिटल कहाँ से आ रहा है, आपका लोन कहाँ से आ रहा है, आपका इक्विटी कहाँ से आप दे रहे हो, किसको दे रहे हो, किस तरीके से आपको पूरा जो सिस्टम है, पूरा जो बिजनेस का जो सिस्टम है, तरीका है, वो कैसे आप कर रहे हो। क्योंकि अगर आपको पता ही नहीं है कि आपका पैसा कहाँ से आ रहा है, किस अकाउंट में आ रहा है, कितना आपने टैक्स दिया है, कितना आपने जीएसटी दिया है, कितना आपका कमीशन है, कितना आपका मार्कअप है, आपको अगर आपको कुछ पता ही नहीं है तो फिर क्या होगा, आप देखो कि भर भर के आप पैसा कमा रहे हो, भर भर के आप पैसा कमा रहे हो, पर आपको पता नहीं कि जीएसटी में कहाँ पे पैसा चला गया, किसने आपके किसी एम्प्लॉय ने आपका पैसा मार लिया, आपको पता ही नहीं चलेगा। किसी ने आपसे क्रेडिट में पैसा लिया था, उसने आपको कभी वापस ही नहीं दिया, आपको पता नहीं चलेगा। So always you have to follow your tracks. Next चीज हो जाता है don't drink and smoke. This is obviously a normal thing, आपको पता ही होगा, but do not try to avoid drinking and smoking, because एक बार अगर आप दारू पीना शुरू कर दिया, अगर आपने स्मोकिंग करना शुरू कर दिया, आपको लगता है कि हाँ दारू पीने से मेरा टेंशन कम हो जाता है, स्मोकिंग करने से मेरा टेंशन कम हो जाता है, but over a period of time you are ruining your health. मैं उस पर हेल्थ के बारे में मैं आऊँगा कुछ देर में। आप रुइन कर रहे हो अपने हेल्थ को, और जब भी आप बीमार होते हो that is very expensive. आज के ज़माने में it's very very expensive, तो उस पर भी आपको पैसा खर्चा करना पड़ेगा। तो मैं 10 लाख रुपए जो है मैं फालतू का हॉस्पिटल बिल में क्यों खर्चा करूँ? सिंपल सा मेरा लॉजिक है, मैं हॉस्पिटल में क्यों खर्चा करूँ? रादर मैं 10 लाख रुपए मार्केट में इन्वेस्ट करूँगा या किसी नए स्टार्टअप में as a angel investor invest करूँगा, तो वहाँ से अगर मेरा 30% अगर रिटर्न आता है तो मैं 13 लाख रुपए, 14 लाख रुपए, फिर <laughs> 50 लाख रुपए तक, 40 लाख रुपए तक तो मैं उसको ग्रो कर सकता हूँ ना। तो मैं क्यों यहाँ पे दारू पी के, दारू भी बहुत एक्सपेंसिव है, स्मोकिंग भी बहुत एक्सपेंसिव है, why would I do that? So try to avoid it. मैं आपको एक वीडियो में बनाऊंगा how you can quit drinking and smoking, and <laughs> आपका बनिया दिमाग इस्तेमाल करके आप उसको कैसे क्विट कर सकते हैं। नेक्स्ट हो जाता है learn about law. Learn about law, जैसे आपने देखा था कि हर्षद मेहता का जो भाई है वो अभी भी his family is still fighting the in court as well. So Harshad Mehta के जो भाई हैं अश्विन, he is his own counsel. So learn about law कि कॉर्पोरेट लॉज कैसा होता है, क्या होता है, क्रिमिनल लॉ क्या होता है, जजमेंट को पढ़ना सीखिए। मुझे तो बहुत अच्छा लगता है, मैं कभी कभी पढ़ता हूँ, टाइम हमेशा मिलता नहीं है। And I learn about judgement कि इसका जजमेंट स्टेट वर्सेस this, ऐसे देखोगे जॉनी एलएलबी वर्सेस स्टेट, ऐसे बहुत सारे, आप वो तो फिल्म हो गया, बट बहुत सारे ऐसे केसेस होते हैं जहाँ पे आपको पढ़ना चाहिए and you should be aware about the law. अगर आपके अगेंस्ट में कभी किसी ने सिविल केस किया या क्रिमिनल केस किया तो फिर आप क्या करोगे? If you know about the law then you will be able to defend yourself at least, if not if you hire a lawyer बहुत अच्छी बात है, बट अगर आपको लॉ के बारे में पता होता है तो आपको ज़्यादा आसानी होती है। नेक्स्ट हो जाता है learn and balance between politics. So Harshad Mehta का प्रॉब्लम ये था कि he was not able to balance between politics and business. The best example is obviously Ambani, Adani, Subhash Chandra and all the billionaires who are still existing right now, because they know कैसे पॉलिटिक्स और बिजनेस में बैलेंस करना चाहिए और किस तरीके से वो बैलेंस कर रहे हैं। They never post anything और never do anything which is anti against any specific party और अ गवर्नमेंट, क्योंकि उससे करने से क्या होता है बाद में later on there might be issues. So यहाँ पे the you know he basically allegedly उन्होंने कहा था कि he bribed the Prime Minister of India, then Prime Minister of India PV Narasimha Rao. So ये एक चीज़ आपको समझना पड़ेगा, जब भी आप एक लेवल पे आ जाते हैं, जब भी आपके पास बहुत पैसा हो जाता है, पैसे के बाद आपका जो सर्कल होता है it grows, it grows, it grows. So you get into a circle where politicians are there, power is there. तो यहाँ पे अगर आपको बैलेंस करना नहीं आता है then you will suffer a lot which you don't want. Next हो जाता है health is wealth for obvious reason. अगर आप बीमार हैं, अगर आपको कोरोना है, obviously you will be not be able to work. So आपका हेल्थ जो है, हेल्थ is wealth सबको पता ही है। And there are many people, next चीज हो जाता है, there are many people who are watching you. अगर आपने हर्षद मेहता का स्कैम वाला जो टीवी सीरीज है वहाँ पे देखा होगा, आपके पीछे जर्नलिस्ट पड़े हुए हैं, आपके पीछे दूसरे कॉम्पिटिटर्स पड़े हुए हैं, आपके पीछे सीबीआई पड़ी हुई है, आपके पीछे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है, आपके पीछे फॉरेन कंपनीज, फॉरेन बैंक्स आपके पीछे है, आपके ऊपर गवर्नमेंट ने नजर टिका के रखा हुआ है। सो you आपको लग रहा होगा अरे भाई मैं तो धंधा कर रहा हूँ, मैं तो स्टार्टअप कर रहा हूँ, डजंट रियली मैटर। अगर आप एक छोटा सा किराने का भी दुकान खोल रहे हो ना, आसपास के किराने की दुकान आपके ऊपर नजर टिका के रखेंगे, आपको सप्लाई कौन कर रहा है, आपका मार्कअप कितना है, आप कितने वॉल्यूम में बेच रहे हो, आपका टारगेट ऑडियंस क्या है, आप किस तरीके से डिलीवरी कर रहे हो, आप किस तरीके से ऑर्डर उठा रहे हो, आप किस किस को आप अपना सामान बेच रहे हो और आपसे सामान क्यों ले रहा है। So there are lot of people. अगर आपको लग रहा हो कि 4 लोग देख रहे हैं, पर 4 नहीं, आपके ऊपर 40 लोगों ने नजर टिका के रखी हुई है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। और एक चीज़ है आपको, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, that is this is a very important thing जो आपको समझना ही पड़ेगा। Do not attack status quo up front. Status quo का मतलब होता है कि जो चल रहा है चलने दो, जो चल रहा है चलने दो। 3 इडियट्स में जो कहा था, जो चल रहा है चलने दो। तो यहाँ पे अगर आप हर्षद मेहता ने सबसे मतलब मैं तो कहूँगा कि this was not the appropriate thing कि बहुत ज़्यादा एरोगेंस की वजह से he was heading जो आपका मनी मार्केट था, he was fighting with Citi Bank, foreign companies, foreign banks, foreign nationals obviously. तो वहाँ पे जब आप डायरेक्टली मनु मानिक उनके साथ अगर जब डायरेक्टली आप हेड ऑन वो करते हो ना कि नहीं भाई मैं तेरे को तोड़ के रख दूंगा, तो इसमें प्रॉब्लम ये हो जाता है कि you are vulnerable, you are vulnerable. Rule of war होता है, रूल ऑफ वार ये होता है कि अगर आपका दुश्मन यहाँ पे खड़ा है, ठीक है, और आप इस फ्रंट में खड़े हो, आपको पता है कि भाई दुश्मन जो है वो मेरे से बड़ा है, उसकी जो मतलब स्ट्रेंथ जो है वो मुझसे बहुत बड़ा है। तो अगर मैं उसको अप फ्रंट, मेरे पास सोचिए कि 100 आदमी है, उसके पास 200 आदमी है, तो मैं अगर अप फ्रंट अगर अटैक करता हूँ तो obviously there will be a problem, I lose, the possibility of me losing will be very high. पर अगर मैं यहाँ पे 50 लोगों को अगर फ्रंट में लाता हूँ और पीछे से 50 लोगों को अगर मैं पीछे से अटैक करवाता हूँ या सामने मैंने 25 लोगों को रखा हुआ है, पीछे मैंने अगर 75 लोगों को रखा हुआ है, तो फिर क्या होगा जब मैं सामने, ये बहुत सारे आप देखोगे अपने नेपोलियन ने किया था, अलेक्जेंडर ने किया था, बहुत सारे आपको ऐसे केस स्टडीज जानने को मिलेंगे। यहाँ पे आपको पता चलेगा कि सामने से कुछ लोगों ने, बाहुबली अगर मूवी आपने देखा वहाँ पे भी आपने ये सीन देखा होगा, बहुत सारे सीन्स ऐसे होते हैं कि सामने से लग रहा होगा अरे भाई कोई है ही नहीं, क्या है, 2-3 लोग खड़े हुए हैं, पर पीछे से अटैक करना शुरू कर दिया। तो पीछे से अटैक करने से क्या होता है कि चारों आप आगे पीछे की तरफ से अगर अटैक कर रहे हैं, so there is the chances of winning is much higher. तो यहाँ पे हर्षद मेहता ने क्या किया था, he was attacking the status quo upfront. Never do that. पीछे से करो, पीछे से करो, सामने फ्रंट लगा के रखो, मुझे तो कुछ पता नहीं, मैं तो स्टार्टअप हूँ, मेरे पास पैसा नहीं है, पर पीछे से रगड़ना शुरू कर दो। आप पीछे से रगड़ना शुरू कर दो, जो भी आपका कॉम्पिटिटर है, जो भी आपको मतलब रगड़ने की कोशिश कर रहा है, आप उसको पीछे से रगड़ना शुरू करो, and this is how your chances of winning will be much higher. Next हो जाता है no Lexus. Obviously no Lexus का मतलब ये हो जाता है यहाँ पे ईगो और एरोगेंस, ईगो, इमोशन, ठीक है, ईगो बहुत था, इमोशन बहुत हाई था कि नहीं मेरे को ये गाड़ी चाहिए क्योंकि ये आपका अजय केडिया है, एके है, वो लेके जा रहा है, ईगो था। और इसके वजह से क्या हो गया था, पैसा जो है वो उन्होंने बहुत ज़्यादा खर्चा किया था। 30 लाख का सामान 45 लाख में खरीदा था, which doesn't really make sense to me at least. So no Lexus मतलब do not have any attachment to emotional attachment, do not have much, ego होता है but have it in control, emotion should be in control, the expense जो भी आप खर्चा करो that should be under control. Next हो जाता है understand your arrogance and confidence. There is a very thin line between arrogance and confidence. आपको लग रहा, बहुत बार आप देखोगे, बहुत लोगों के साथ बात करोगे तो लगेगा कि यार साला ये तो एरोगेंट है, ठीक है। और बहुत बार जैसे आप मेरा वीडियोस देखते हो तो आपको क्या लग रहा होगा कि am I confident? I am confident what I speak about, what I do, whatever that I do. So there is a very thin line between arrogance and confidence. यहाँ पे प्रॉब्लम ये हो गया था initially when Harshad Mehta started out, he was very confident about what he's doing. He know मैं कर पाऊंगा, मेरे पास वो कैपेसिटी है। At the end he became very arrogant कि मेरे से कैसे लड़ेगा, मैं तो रगड़ दूंगा तेरे को, मैं तो खत्म कर दूंगा। And this attitude will take you down. This attitude should not be there, right? तो आप जितने भी बड़े हो जाओ, आपको गिराने वाला कोई ना कोई आया है, कोई ना कोई, कि सब हर एक का बाप होता है, हर एक का बाप होता है। <laughs> जो आपका प्रेसिडेंट है उसका भी बाप है, जो आपका पीएम है उसका भी बाप है, जो आपका सीएम है उसका भी बाप है। बाप है मतलब आप किसी पॉलिटिकल, आप सोचो कि पीएम है, पीएम का बाप कौन है? इस देश की जनता है। सीएम का बाप कौन है? इस देश की जनता है, राइट। मेरा बाप कौन है? ऑब्वियसली मेरा बाप मेरा कस्टमर है, राइट। सो इस जगह पे आपको अगर बहुत एरोगेंट हो जाता है, आप अपने कस्टमर को अगर गाली देना शुरू करते हो तो वो आपके पास कभी आएगा कभी नहीं आएगा, आपसे सामान लेगा कभी नहीं लेगा। तो ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। And always keep track of your assets, ठीक है। आप कहाँ पे कितना खर्चा कर रहे हो, कहाँ पे आपका उधारी कितना है, क्या है, फलाना फलाना खाता, भाई आपका जो है हिसाब किताब सही होना पड़ेगा, नहीं तो आपको क्या होगा, पीछे से आपका बम्बू करके, आप ही का आदमी बम्बू करके चला जाएगा, ये मेरे साथ हुआ है।
और अपना जो पब्लिक इमेज हो उसको सही तरीके से इस्तेमाल करो, लेवरेज करो, उसको लेवरेज करो। नेक्स्ट पॉइंट जो आ जाता है लेवरेज। लेवरेज करना आपको सीखना पड़ेगा। यहाँ पे आपको अपना पब्लिक इमेज जो है वो सही तरीके से इस्तेमाल करना है। लोग जो आपका डोनेशन करते हैं, इतना डोनेशन करते वक्त इतना बड़ा चढ़ा के फोटो वीडियो बनाते हैं, क्यों बनाते हैं? क्योंकि उनको अपना पब्लिक इमेज जो है वो सुधारना है, उसको आपकी तरफ आपके सामने बड़ा चढ़ा करके रखना पड़ेगा। So obviously always keep in mind that you have to use a public image properly. अगर आप अपना पब्लिक इमेज सही तरीके से इस्तेमाल कर पाएंगे, अगर आप अपना रेपुटेशन जो है वो सही तरीके से इस्तेमाल कर पाएंगे, so you will be able to manipulate later on, you will be able to manipulate people's perception of you. Next हो जाता है obviously leverage, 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 leverage. जो पूरा स्कैम था वो क्या था? वो लेवरेज ही था कि आपका यहाँ पे सोचिए कि 10 दिन पहले आपको पैसा मिला, पैसा आपने बैंक में ट्रांसफ़र करवा लिया, उसी पैसे को आपने स्टॉक मार्केट में लगा लिया, ठीक है। स्टॉक मार्केट से फिर उस पैसे को निकाल के, मतलब मार्केट को मैनिपुलेट करके जो भी आपने किया है उसको पैसे को निकाल के फिर से आपने जमा कर दिया। सो इन्होंने क्या किया, उन्होंने अपना पैसा कभी नहीं लगाया, अपना पैसा उन्होंने कभी नहीं लगाया। उन्होंने बैंक से जो 400-500 करोड़ रुपए या जो भी पैसा जो है वो पैसा निकाल के स्टॉक मार्केट में निकाल डाला, उसमें मार्केट को मैनिपुलेट किया, फिर उस पैसे को निकाल के बैंक में फिर वापस कर दिया। So what he did, he did leverage. This is what is called leverage. तो ये चीज़ लेवरेज हर एक टाइप का होता है। आप एम्प्लॉय हायर करते हो to leverage your time, obviously to leverage the person that you are hiring, उसका जो टैलेंट है उसको लेवरेज करने के लिए। So these are the things which you need to learn about, these 15 things which I learn from whom did I learn? I learn from Harshad Mehta. तो आशा करता हूँ ये चीज़ आपको सही लगा होगा, और अगर आपको सही लगा है तो आपको पता है क्या करना है। इस वीडियो को शेयर करना है दोस्तों के साथ, लाइक कीजिए, थोड़ा सा कमेंट वमेंट कीजिए कि कौन सा पॉइंट आपको सही लगा, कौन सा पॉइंट आपको, मतलब आप इतने सारे जो पॉइंट्स मैंने लिखे हुए हैं, ठीक है, यहाँ पे आपने कौन सा पॉइंट मिस आउट किया है, और अगर आप चाहते हैं कि मैं कुछ ऐड करूँ तो बताइए कमेंट सेक्शन में, और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, take care, bye bye and जय हिंद और हैप्पी दुर्गा पूजा।